तो गाइस हमारा शिंचैन पूरी तरीके से टूल चुका है क्योंकि इसके फ्रैलकिन भाई ने इसे मारने की कोशिश करी है वो भी पाणी में धुबो कर तो इसलिए शिंचैन माईकल के पास जा रहा है ताकि वो इसे फ्रैलकिन से बचा ले अरे गाइस यार मैं पागल था जो माईकल अंकल के घर पे आया क्योंकि इनके घर पे भी चारो तरफ पे खूनी खून पड़ा हुए यहाँ पे तो एक लाश पड़ी हुई है और इसका खून चारो तरफ पे फैला हुए गाइस यार मुझे तो बहुत ही जादा ड़ लग रहा है अरे गाइस यार मुझे माईकल अंकल के रूम से बड़ी अजीब अजीब सी आवाजे आ रही है आपको भी आ रही है क्या एक काम करते इनके रूम के अंदर ही चलते और यह क्या गाईस यार इनके रूम में तो चारो तरफ पे खूनी कून है और ये वाली चीयर हवा में कैसे उड़ी है और एक स्टिंड यहाँ पे तो खून की नदी भैरी है और ये वाला खून उबल क्यों रहा है अरे नहीं, गाईस यार ये चियर के उपर कौन बैटा है और इसने तो मेरा हाथ पकल लिया आरे छोड़ो, छोड़ो मेरा हाथ गाईजर मुझे यहां से जल्दी से भागना पड़ेगा लेकिन मैं चाहूं कहाँ पर यह कौन सा गेट है अरे बाब, रे बाब यह मैं किसके रूम में आगे और यह कौन पड़ा हुआ है गाईजर यह तो माईकल की बेटी है इसको किसने मार दिया है भगवार यहां पे क्या चल्ड़ रहा है गाईजर मुझे माईकल अंकल के गर से जल्दी से भागना पड़ेगा लेकिन एक मिनट गाईजर यह माईकल की फैमिली को हुआ क्या है और इन सब को मार किसने दिया और वो उपल चेयर पे कौन पैठा हुआ था गाईजर इनका गर तो पूरा भूतिया बन चुका है एक काम करतों यह वाली गारी लेकर यहां से भाग जाता हूँ परना मैं भी इनकी तरह मारा चाऊँगा चल्दी भागो यहां से लेकिन गाईज समझने वाली बात तो यह है कि फैंकलिन और माईकल की फैमिली शिंचैन को मारना क्यों चाती है कहीं किसी ने इनकी उपर ब्लैक मैजिक तो नी कर दिया ताकि वो शिंचैन को मरवा सके लेकिन ऐसा कर कोन सकता है तो इसी के साथ शिंचैन निकल चुका है ट्रावर के गाउ जाने के लिए लेकिन शिंचैन एक बात भूल गया जब फ्रैंकलिन ने इसे पानी में ढुबो कर मारा था तो फ्रैंकलिन वहां से भाग गया था इसका मतलब वो इसे दुबारा से ढून के मार सकता है अरे गाइस यार ये देखो हमें ये वाला मैप मिल चुका है इसका मतलब हम ट्रैंकल के गाउं में पोचने वाले हैं बस हमें ये वाला जंगल पार करना पड़ेगा लेकिन गाईज यार मुझे इस वाले जंगल में बहुती जादा ड़न लग रहा है और ये क्या जिस बात का ड़ता भाई हुआ गाईज यार यहाँ पे तो बहुती जादा खून पड़ा हुआ एक काम करता हूँ अपने कार की हैड्लाइट ओन करता हूँ अरे ये क्या सामने में तो कोई किसी को खा रहा है और यहाँ पे नदी में बे कितनी सारी लाश पड़ी हुई है गाईज यार यहाँ चल क्या रहा है अरे देखो तो कैसे खाये जारा है इंसानों को तु ये ले तु मेरे कार से नहीं बचने वाला गाईजर एक काम करते हैं जल्दी से इस वाले जंगर से भाग लेते हैं परना हमारा भी भाई हालोगा अरे ट्रेवर अंकल अब कहा गई मैं आ रहा हूँ लेकिन ये क्या जिस बात का डरता वई हुआ फ्रैंकलिन को पता चल गया कि शिंचैन अभी तक सिंदा है और फ्रैंकलिन बहुत तेस खुंदक में आ चुका है और इसकी आग तो पूरी तरीके से लाल हो चुकी है लगता है कि शिंचैन अब नई बचने वाला और फ्रैंकलिन निकल जाता है शिंचैन को मारने के लिए अरे बाप रे ये तो मेरे कार के पास ही आ गए गाईजर मुझे यहां से जल्दी से भागना पड़ेगा अरे गाईज यार यहां पे तो इतनी तेज बारिश भी आ गईए और मुझे सामने का कुछ भी नई दिखाई दे रहा कहीं फ्रेंकिन भाई वापिस से न आ जाए और एक सकेंड गाईज यार मेरे साइड में कोन बैटा हुआ है अरे नहीं ये फ्रेंकिन भाई वापिस से कांसे आ गए मुझे जल्दी से कार में से कुछना पड़ेगा आरे गाईस यार भागो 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 मेरे पैर में बहुत देज चोट लग गई लेकिन मुझे एक बाद समझ में नहीं आ रही कि फ्रैकन भाई मेरी कार में कैसे आ गई और वो मुझे कैसे बारबाई ढूल लिते हैं गाईस अर हमें जल्दी से यहां से भागना पड़ेगा और अपने ट्रैवर अंकल के पास जाना पड़ेगा ट्रैवर अंकल मैं आ रहा हूँ तो गाईस अब देखना ये है कि इसके साथ क्या होता है लेकिन चेन चेन इस बात से अंजान है कि ट्रावर के पास जाने से इसके साथ क्या होगा क्योंकि सबसे बड़ा खत्रा तो ट्रावर के पास ही है मेरी आगर्ए उमीद पर भी पानी फिर गया लेकिन ट्रेवर अंकल जाका सकते है नहीं यह क्या गाईस यार मेरी आंखों पे तो विश्वास ही नहीं हो रहा ट्रेवर अंकल के साथ माईकल भाई और फ्राइल के नंकल गड़ टाड़े वही है लेकिन ये हो क्या राएग गाईस यार कहीं ये तिनो एक साथ मिले वे तो नहीं है न अरे गाईस यार अब तो कोई ऐसा बचाए नहीं कि जिसपे मैं विश्वास करतागू लेकिन एक सेकेंड ये मेरे पीचे किसने हाथ रखा गाईजर मेरे पीचे कोना और यह नहीं यह कोना है लेकिन यह किया देखते ही देखते फ्रैंकलिन, ट्रैवर, माईकल तीनों मिलके शिंचैन को मारने लगे और बिचारा शिंचैन बस चिलाता रहा तरपाता रहा लेकिन कोई भी उसकी मदद के लिए नहीं आया अरे गाईस यार कोई तो मुझे बचालो इस तीनों से मुझे बहुँ ज़्यादा दलतू रहा है अरे मत मारो मुझे अरे गाईस यार कोई तो बचालो यह सब मुझे मारने के बाद आग में चिला रहा है मुझे बहुँ ज़्यादा दलतू रहा है अरे फ्रैंक्लिन भाई क्या हो गया आपको यह जल्दी उठोना मैं आपका शिंचान भाई हूँ अरे गाईजर इन तीनों में से मेरे बात कोई नहीं सुन रहा लेकिन इन तीनों को हुआ क्या है गाईज यह मुझे क्यों माणना चाते है और यह क्या देखते ही देखते यह सारे शिंचान को एक लकड़ी के पिंजर में बंद कर देते हैं और चारो तरफ से आग लगा देते हैं लेकिन एक बाद समझने वाली यह है कि फ्रैंक्लिन माईकल ट्रैवर के अलावा ये शिंचैन के चालो तरफ पे कौन खड़े हुई है जो कि इतने ज़ादा खतरनाक लग रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि माइकल फ्रैंकलिन ट्रैवल से ये सारे काम यही सारे लोग करवा रहे हो अरे कैस यार मुझे भी ऐसा ही लगता है कि इन सभी लोगों नहीं अपने माइकल ट्रैवल और फ्रैंकलिन भाई के उपर ब्लैक मैजिक करा है और इसलिए वो तीनों मुझे इतना जादा मार दे थे लेकिन ये क्यार लगता है कि फ्रैंकलिन फिर से अपने शिंचैन को मारने जा रहा है लेकिन एक सकंड इतनी अंधीरी गुफा में से ये कौन निकल के आ रहा है अरे ये तो अपना स्टीव है लगता है कि इसे पता चल चुका है कि अपना शिंचैन खत्रे में है और लगता है कि स्टीव बहुत ही जादा घुसे में है क्योंकि शिंचैन को कुछ भी हो स्टीव को घुसा आ जाता है तो गाइस जार अगर आपको आज वाली वीडियो में मज़ा आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप चैनल पे नए आया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कल देना और हाँ गाइस अगर आपको इस वाली सिरीज का पार 3 चाहिए है तो मुझे कॉमेंट में लिख के ज़रूर बताना अब मिलेंगे अपने अगर आप इसोच में तब तब के लिए बाबाई